गीता मानव मात्र का धर्म शास्त्र है महर्शी वेदव्यास श्री कृष्ण कालीन महर्शी वेदव्यास से पूर्व कोई भी शास्त्र पुस्तक के रूप में उपलब्ध नहीं था शुरत ज्यान की इस परंपरा को तोड़ते हुए उन्होंने चार वेद ब्रह्म सूत्र, महाभारत, भागवत एवं गीता जैसे ग्रंथों में पूर्व संचित भावतिक एवं आध्यात्मिक ज्यान राशी को संकलित कर अंत में स्वयम हे निरने दिया के गीता शुगीता कर्तव्या कि मन्ये सास्त्र विस्तरे याश्वयम पद्मनाभष्य मुपद्मादव विनिस्रता भीश्मपर गीता भली प्रकार मनन करके हृदे में धारन करने योग्य है जो पद्मनाभ भागवान के श्री मुख से निस्रत वाड़ी है फिर अन्य शास्त्रों के संग्रे की क्या आवश्यक्ता मानव सृष्ट के आदि में भागवान श्री कृष्ण के श्री मुख से निस्रत अविनाशी योग अर्थात श्री मद भागवद गीता जिसकी विस्तरत व्याक्या वेद और उपनिशद है विस्मृति आजाने पर उसी आधि शास्त्र को भागवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के प्रति पुना प्रकाशित किया जिसकी यथावत व्याख्या यथार्थ गीता है एकम शास्त्रम देव की पूत्र गीतम एको देवो देव की पूत्रेव एको मंत्रस तश्य नामानियानि कर्मा पेकम तश्य देव श्य शेवा गीता महात्तम अर्थात एक ही शास्त्र है जो देव की पूत्र भागवान ने श्री मुक से गायन किया गीता एक ही प्राप्त करने योग्य देव है उस गायन में जो सत्य बताया आत्मा सिवाए आत्मा के कुछ भी शाश्वत नहीं है उस गायन में उन महायोगेश्वर ने क्या जपने के लिए कहा ओम अर्जुन ओम अक्षय परमात्मा का नाम है उसका जपकर और ध्यान मेरा धर एक ही कर्म है गीता में वर्णित परमदेव एक परमात्मा की सेवा उन्हें श्वद्धा से अपने हृदे में धारन करे अस्तु आरंभ से ही गीता आपका शास्त्र रहा है भगवाण श्री कृष्ण के हजारों वर्ष पश्चाद परवर्ती जिन महापुरुषों ने एक ईश्वर को सत्य बताया गीता के ही पथ पर चलने वाले पथिक है गीता के ही संदेश्वा हक है ईश्वर से ही लौकिक एवं पार लौकिक सुखों की कामना ईश्वर से डरना अन्य किसी को ईश्वर न मानना यहां तक तो सभी महापुरुषों ने बताया किन्तु इश्वरीय साधना इश्वर तक की दूरी तै करना ये किवल गीता में ही सांगो पांग क्रम बद्ध सुरक्षित है गीता से सुख शांति तो मिलती ही है ये अक्षय अनामय पद भी देती है देखिए श्रीमत भगवत गीता के टीका यतार्थ गीता धर्मसिद्धान्त एक सभी प्रभु के पुत्र ममैवाउशो जीवलो के जीवभूत सनातन मन शष्ठानी इंद्रियानी प्रकृति स्थानी कर्शती सभी मानव इश्वर की संतान है मेरे विशुद्ध अंच है मानव तन की सार्थकता किम्पुनर ब्राहना पुन्या भक्ता राजर्षयस्तता अनित्यमा सुखं लोकं इमं प्राप्यभजस्वमां सुख रहित छण भंगुर किन्तु दुरलब मानव तन को पाकर मेरा भजन कर अर्थात भजन का अधिकार मनुष्य शरीरधारी को है मनुष्य की केवल दो जाती द्वाव भूत सर्गवलो के स्मिन दैव आसुर एवच दैवो विस्तरश प्रोक्त आसुरं पार्थ मेश्रिनू मनुष्य केवल दो प्रकार के है देवता और असुर जिसके हृदे में दैवी संपत्तिकारी करती है वो देवता है तथा जिसके हृदे में आसुरी संपत्तिकारी करती है वो असुर है तीसरी कोई अन्य जाती सुरिष्टी में नहीं है हर कामना इश्वर से सुलब प्रैविध्यामाम सोमपाह कूतपापा यग्यैरिष्टवास्वर्गतिंप्रार्थयंते ते पुन्यमा साध्य सुरेंद्रलोकं अश्नन्ति दिर्व्यांदि विदेवभोगं मुझे भजकर लोग स्वर्ग तक की कामना करते हैं मैं उन्हें देता हूँ अर्थात सब कुछ एक परमात्मा से सुलब है भगवान की शरण से पापों का नाश संपूर्ण पापियों से अधिक पाप करने वाला भी ज्ञान रूपी नौका द्वारा ने संदेह पार हो जाएगा ज्ञान आत्मा के आधिपत्य में आचरण तत्व के अर्थ रूप मुझ परमात्मा का प्रत्यक्ष दर्शन ज्ञान है और इसके अत्रिक्त जो कुछ भी है अज्ञान है अता इश्वर की प्रत्यक्ष जानकारी ही ज्ञान है भाजन का अधिकार सब को अपिचेत सुदुराचारो भजते मामनन्यभाग साधुरेवसमन्तव्यः सम्यग्व्यवसितो ही सह क्षिप्रम्भवति धर्मात्मा शश्वच्छान्ति निगच्चती कउंते अप्रति जानी नमेभक्त प्रणश्यती अत्यंत दुराचारी भी मेरा भजन करके शीक्र ही धर्मात्मा हो जाता है एवं सदा रहने वाली शाश्वत शान्ति को प्राप्त कर लेता है अत्य धर्मात्मा वो है जो एक पर्मात्मा के प्रति समर्पित है और भजन करने का अधिकार दुराचारी तक को है भगवत पत्मे बीज का नाश नहीं नेहा भिक्रमना शोस्ति प्रत्यवायोन विध्यते स्वल्पमप्यस्यधर्मस्यद्रायते महतोभया धर्म अर्थात आत्मदर्शन की क्रिया का स्वल्प आचरण भी जन्म मरण के महान भय से उद्धार करने वाला होता है धर्म अपरिवर्तन शील है इश्वर का निवास इश्वरह सर्वभूताना रिद्देशेर जुनतिष्ठती ब्रामयं सर्वभूतानी यंत्रारूढानी माययावा इश्वर सभी भूत प्राणियों के हृदय में रहता है तो शर्ण किसकी जाएं? संपूर्ण बहाव से उस हृदयस्थ एक परमात्मा की शर्ण में जाओ जिसकी कृपा से तू परमशान्ती शाश्वत परमधाम को प्राप्त होगा यक्य संपूर्ण इंद्रियों के व्यापार को मन की चेश्टाओं को ज्ञान से प्रकाशित होई आत्मा में सैयम रूपी योगाग्नी में हवन करते हैं अपाले जुहवति प्राणम प्राणे पानम तथा परे प्राणा पानगती रुद्ध्वा प्राणायाम परायना बहुत से योगी श्वास को प्रश्वास में हवन करते हैं और बहुत से प्रश्वास को श्वास में इससे उन्नत अवस्था होने पर अन्य श्वास प्रश्वास की गती रोक कर प्राणायाम परायन हो जाते हैं इस प्रकार योग साधना की विद्विशेश का नाम यग्य है, उस यग्य को कार्य रूप देना कर्म है, कर्म एवं बहु विधा यग्या, वितता प्रम्हणों मुखे, कर्मजान विधितान सर्वान, एवं ग्यात्वा विमुक्ष से इस प्रकार बहुत से यग्य जैसे श्वास का प्रश्वास में हवन, प्रश्वास का श्वास में हवन, श्वास प्रश्वास का निरूध कर, प्राणायाम के परायन होना इत्यादी, यग्य जिस आचरन से पूर्ण होता है, उस आचरन का नाम कर्म है, कर्म माने आराधना, कर्म माने चिंतन, योग साधना पद्धवती का नाम यग्य है विकर्म विकर्म का अर्थ विकल्प शून्य कर्म है प्राप्ति के पश्चात महापुरुषों के कर्म विकल्प शून्य होते हैं आत्मस्थित, आत्मत्रिप्त, आप्तकाम महापुरुषों को न तो कर्म करने से कोई लाब है और न छोड़ने से कोई हानी ही है फिर भी वे पीछे वालों के हित के लिए कर्म करते हैं ऐसा कर्म विकल्प शूने है विशुद्ध है और यही कर्म विकर्म कहलाता है यज्य करने का अधिकार यज्य शिष्टाम रितभुजो यांति ब्रम्ह सनातनम नायम लोकोस्त्य यज्यस्य फुदोन्य गुरुसत्तम यज्य न करने वालों को दुबारा मनुष्य शरीर भी नहीं मिलता अर्थात यज्य करने का अधिकार उन सब को है जिने मनुष्य शरीर मिला है इश्वर देखा जा सकता है भक्त्यात्वनन्य याशक्य अहमेवं विधोर्जुन ज्यातुं द्रश्टुंच तत्वेन प्रवेश्टुंच परंतप अनन्य भाक्ति के द्वारा मैं प्रत्यक्ष देखने जानने तथा प्रवेश करने के लिए भी सुलब इस अविनाशी आत्मा को कोई विरला ही आश्यर की तरह देखता है आश्यर की तरह उपदेश करता है और कोई विरला ही इसे आश्यर की तरह सुनता है अर्थात ये प्रत्यक्ष दर्शन है आत्मा ही सत्य है सनातन है अच्छेद्यो यमदायोयम अक्लेद्यो शोशएवचा नित्य सर्वगत स्थानु अचलोयम सनातन हु ये आत्मा सर्वव्यापक अचल स्थिर रहने वाला और सनातन है आत्मा ही सत्य है विधाता और उससे उत्पन स्रिष्टी नश्वर है आब्रह्म भुवना लोका उनरावर्ति नोर्जुन मामु पेत्यतु कव्टे उनर जन्मन विध्यते ब्रह्मा और उससे निर्मित स्रिष्टी देवता और दानव दुखों की खानी छण भंगुर और नश्वर है किन्तु मेरा भक्त कभी नश्ट नहीं होता भजन एक परमात्मा का करना चाहिए देव पूजा कामईस्तैस्तैर्वितक ज्ञानाह प्रपज्यन्ते न्यदेवताह तंतन्यममास्थाय प्रकृत्यानियतास्वया कामनाओं से जिनकी बुद्धी आक्राम्त है ऐसे मूण बुद्धी ही परमात्मा के अतिरिक्त अन्यदेवताओं की पूजा करते हैं ये प्यन्यदेवता भक्ता यजन्ते शद्धयानिता ते पिमामेवकाउंते यजन्त्यविधिपूर्वकम देवताओं को पूजने वाला मेरी ही पूजा करता है किन्त वह पूजन अविधिपूर्वक है इसलिए नश्ट हो जाता है यजन्ते सात्विका देवान यक्षरक्षाउं सिराजसाह प्रेतान भूत गणाउं श्चान्ये यजन्ते तामसा जनाह अर्जुन शास्त्र विधि को त्याग कर भजने वाले सात्विक शद्धा वाले देवताओं को राजस पुरुष यक्ष राक्षसों को और तामस पुरुष भूत प्रेतों को पूजते हैं किन्तु कर्शयंत शरीरस्थम भूतक ग्रामम चेतसह माम चैवांत शरीरस्थम तान विध्या सुर निश्चयान वे शरीर रूप से इस्थित भूत समुदाए और अंतर्यामी रूप में स्थित मुझ परमात्मा को क्रिश करने वाले हैं उनको तु असुर जान अर्थात देवताओं को पूजने वाले भी आसुरी वृत्ति के अंतरगत हैं अधम तानहम द्विशत ख्रूरान संसारेशुन राधमान क्षिपाम्यजस्रमशुभान आसुरी श्वेवयो निशुन जो यग्य की नियत विधि छोड़ कल्पित विधियों से यजन करते हैं वे ही क्रूर कर्मी पापाचारी तथा मनुश्यों में अधम हैं अन्य कोई अधम नहीं है नियत विधि क्या है ओमित्येकाक्षरम्ब्रम्ह व्याहरन्मामनुस्मरन् यह प्रयातित्यजन्देहं सयातिपरमाम्गतिम् ओम जो अक्षय ब्रम्ह का परिचायक है उसका जप तथा मुझ एक परमात्मा का स्मरण तत्वदर्शी महापुरुष के सनरक्षण में ध्यान शास्त्र इतिगुयतमं शास्त्रम इदमुक्तम मयानग एतत बुद्ध्वा बुद्धिमान सयात कृतकृत्यश्च भारत इस प्रकार यह अतिगुपनिय शास्त्र मेरे द्वारा कहा गया इसे तत्व से जानकर मनुष्य पूर्ण ज्याता तथा कृतार्थ हो जाता है अतह योगेश्वर श्री कृष्ण की यहवारी स्वयम में पूर्ण शास्त्र है कर्तव्य और अकर्तव्य के निर्धारण में शास्त्र ही प्रमान है अतह गीता में निर्धारित विदि से आचरण करे धार्म धार्मिक उथल पुथल को छोड़ एक मात्र मेरी शरण हो जा अर्थात एक भगवान के प्रति पूर्ण समर्पण ही धर्म का मूल है उस प्रभ को पाने की नियत विदि का आचरण ही धर्माचरण है और जो उसे करता है वो अत्यंत पापे भी शीग्र धर्मात्मा हो जाता है धार्म प्राक्त कहां से करें ब्रम्हनोहि प्रतिष्ठाहं अम्रितस्याव्ययस्यच शाश्वतस्यच धर्मस्यच सुखस्ययकांतिकस्यच उस अविनाशी ब्रम्ह का, अम्रित का, शाश्वत धर्म का और अखंड एक रस आनंद का मैं ही आश्रय हूँ अर्थात परमात स्थित सद्गुरु ही इन सब का आश्रय है नोट, विश्व के सारे धर्मों की सत्यधारा, एक ईश्वर गीता का ही प्रसारण है ओम् प्राक कथन वस्तुतह, गीता पर टीका लिखने की अब कोई आवशक्ता प्रतीत नहीं होती क्यूंकि इस पर सहस्त्रों टीकाएं लिखी जा चकी है जिन में पचासों तो केवल संस्कृत में ही है गीता को लेकर पचासों मत है जबकि सब की आधारशिला एक मात्र गीता है योगेश्वर श्री कृष्ण ने तो कोई एक बात कही होगी फिर यह मतभेईद क्यूं? वस्तुता वक्ता एक ही बात कहता है किन्तु शोता यदि दस बैठे हो तो दस प्रकार के आशाएं ग्रहन करते है व्यक्ति की बुद्धि पर तामसी, राजसी, अत्वा सात्विक गुणों का जितना प्रभाव है उसी स्तर से उस वारता को पकड़ पाता है इस से आगे वो समझ नहीं पाता अतह मतभेईद स्वाभाविक है विभिन्न मतवादों से और कभी-कभी एक ही सिभ्धान्त को अलग-अलग काल और भाशाओं में व्यक्त करने से साधारण मनुष्य संशय में पढ़ जाता है बहुत सी टीकाओं के बीच वह सत्यधारा भी प्रवाहित है किन्तु शुद्ध अर्थवाली एक टीका हजारों टीकाओं के बीच रख दी जाए तो उनमें ये पहचानना कठिन हो जाता है कि यतार्थ कौन है वर्तमान काल में गीता की बहुत सी टीकाओं हो गई है सभी अपनी अपनी सत्यता का उद्धोश करती है किन्तु गीता के शुद्ध अर्थ से वे बहुत दूर है निसंदेह कुछ महापुरुषों ने सत्यकास पर्ष भी किया किन्तु कतिपए कारणों से वे उसे समाज के समक्ष प्रस्तुत न कर सके श्री कृष्ण के आशे को हृदेयंगम न कर पाने का मूल कारण है कि वे एक योगी थे श्री कृष्ण जिस स्तर की बात करते हैं क्रमशह चल कर उसी स्तर पर खड़ा होने वाला कोई महापुरुषी अक्षर्शह बता सकेगा कि श्री कृष्ण ने जिस समय गीता का उपदेश दिया था उस समय उनके मनोगत भाव क्या थे मनोगत समस्त भाव कहने में नहीं आते कुछ तो कहने में आप आते हैं कुछ भाव भंगिमा से व्यक्त होते हैं और शेश परियाप्त क्रियात्मक हैं जिने कोई पथिक चल कर ही जान सकता है जिस स्तर पर श्री कृष्ण थे क्रमशह चल कर उसी अवस्था को प्राप्त महापुरुष ही जानता है कि गीता क्या कहती है वह गीता की पंग्तियां ही नहीं दोहराता बलके उनके भावों को भी दर्शा देता है क्योंकि जो दृष्ण श्री कृष्ण के सामने था वही उस वर्तमान महापुरुष के समक्ष भी है इसलिए वो देखता है दिखा देगा आप में जागरित भी कर देगा उस पत पर चला भी देगा पूज्य श्री परम हंस जी महराज भी उसी स्तर के महापुरुष थे उनकी वाणी तथा अंतह प्रेणना से मुझे गीता का जो अर्थ मिला उसी का संकलन यथार्थ गीता है इसमें मेरा अपना कुछ भी नहीं है यह क्रियात्मक है साधन अपनाने वाले प्रत्येक पुरुष को इसी परिदी से गुजरना होगा जब तक वो इस से अलग है तब तक स्पष्ठ है कि वो साधन नहीं करता किसी न किसी प्रकार की लकीर अवश्य पीटता है अतह किसी महापुरुष की शरण ले श्री कृष्ठ ने किसी अन्य सत्य को नहीं बताया बल्कि कहा रिशिभिर बहुधा गीतम रिशियों ने अनेको बार जिसका गायन किया है वही कहने जा रहा हूँ उन्होंने यह नहीं कहा कि उस ग्यान को केवल मैं ही जानता हूँ या मैं ही बताऊंगा बल्कि कहा किसी तत्व दर्शी के पास जाओ निश्कपट भाव से सेवा करके उस ग्यान को प्राप्त करो श्री कृष्ठ ने महापुर्षों द्वारा शोधित सत्ति को ही उदगाटित किया है गीता सुबोध संस्कृत में है यदि अनवयार्थ ही लें तो गीता का अधिकांश आप स्वयम हृदियंगम कर सकेंगे किन्तु आप जिऊंग कातियों अर्थ नहीं लेते उदाहरण के लिए श्री कृष्ठ ने स्पष्ट कहा कि यग्य की प्रक्रिया ही कर्म है फिर भी आप कहते हैं कि खेती करना कर्म है यग्य को स्पष्ट करते हुए उन्होंने बताया कि यग्य में बहुत से योगी जन प्राण में अपान को हवन करते हैं बहुत से अपान में प्राण को हवन करते हैं बहुत से योगी प्राण अपान दोनों को रोक कर प्राण आयाम परायन हो जाते हैं बहुत से योगी इंद्रियों की संपूर्ण प्रवृतियों को सैयम मागनी में हवन करते है इस प्रकार श्वास प्रश्वास का चिंतन यग्य है मन सहित इंद्रियों का सैयम यग्य है शास्त्रकार ने स्वयम यग्य बताया फिर भी आप कहते हैं कि विश्ण के निमित स्वाहा बोलना अगनी में जव तिल घी का हवन करना यग्य है उन योगेश्वर्न ऐसा एक शब्द भी नहीं कहा क्या कारण है कि आप समझ नहीं पाते बाल की खाल निकाल कर रटने पर भी क्यूं वाक्य विन्यास ही आपके हाथ लगता है आप अपने को यथार्थ जानकारी से शून्य ही क्यूं पाते हैं वस्तुतह मनुश्य जन्म लेकर क्रमशा बड़ा होता है तो पैत्रिक संपत्ती, घर, दुकान, जमीन जायदाद, पद, प्रतिष्ठा, गाए, भैस, यंत्र, उपकरण, इद्यादी उसे विरासत में मिलती है ठीक इसी प्रकार उसे कुछ रूड़ियां, परमपराएं, पूजा पद्धतियां भी विरासत में मिल जाती है तैतीस करोड देवी देवता तो भारत में बहुत पहले गिने गए थे, विश्व में उनके अंगिनत रूप है शेश्यू जियों जियों बड़ा होता है, अपने माता, पिता, भाई, बहन, पास, पडोस में इनकी पूजा देखता है परिवार में प्रचलित पूजा पधितियों की अमिट छाप उसके मस्तिश्क पर पड़ जाती है देवी की पूजा मिली तो जीवन भर देवी देवी रटता है परिवार में भूत पूजा मिली तो भूत भूत रटता है कोई शिव तो कोई कृष्ण तो कोई कुछ पकड़ी ही रहता है। उन्हें वो छोड़ नहीं सकता। ऐसे ब्रहांत पुरुष को गीता जैसा कल्यानकारी शास्त्र मिल भी जाए तो वो उसे नहीं समझ सकता। पैत्रिक संपदा को कदाचित वो छोड़ भी सकता है किन्तु इन रूड़ियों और मजहभी पचणों को नहीं मिटा सकता। पैत्रिक संपत्ती को हटा कर आप हजारों मील दूर जा सकते हैं किन्तु दिल दिमाग में अंकित ये रूड़िगत विचार वहां भी आपका पिंड नहीं छोड़ते। आप सिर काट कर अलग तो नहीं रख सकते। अता आप यतार्त शास्त्र को भी उन्हीं रूड़ियों, रीति रिवाजों, मान्यताओं और पूजा पद्धतियों के अनुरूप ढाल कर देखना चाहते हैं। यदि उनके अनुरूप बात ढलती है, वारता का क्रम बैठता है, तो आप उसे सही मानते हैं। और नहीं डालती, तो गलत मानते हैं। इसी लिए आप गीता का रहस्य नहीं देख पाते। गीता का रहस्य, रहस्य ही बनकर रह जाता है। इसके वास्तविक पार्खी संत अत्वा सद्गुरू हैं। वही बता सकते हैं कि गीता क्या कहती है सब नहीं जान सकते सब के लिए सुलभ उपाय यही है कि इसे किसी महापुरुष के सानिध्य में समझे जिसके लिए श्री कृष्णी ने बल दिया है गीता किसी विशुष्ट व्यक्ति, जाती, वर्ग, पंथ, देशकाल या किसी रूड़ी ग्रस्त संप्रदाय का ग्रंथ नहीं है बलकि यह सार्व लौकिक, सार्व कालिक धर्म ग्रंथ है यह प्रत्येक देश, प्रत्येक जाती तथा प्रत्येक स्तर के प्रत्येक स्त्री पुरुष के लिए सब के लिए है केवल दूसरों से सुनकर या किसी से प्रभावित होकर मनुष्य को ऐसा निर्णे नहीं लेना चाहिए जिसका प्रभाव सीधे उसके अपने अस्तित्व पर पड़ता हो पूर्वा ग्रह की भावना से मुक्त होकर सत्यान वेशियों के लिए ये आर्ष ग्रंथ आलोक स्तंब है हिंदूओं का आग्रह है कि वेद ही प्रमाण है वेद का अर्थ है ज्ञान परमात्मा की जानकारी परमात्मा न संस्कृत में है न संहिताओं में पुस्तक तो उसका संकेत मात्र है वेवस्तुतह हिर्दय में जाग्रित होता है विश्वा मित्र चिंतन कर रहे थे उनकी भाक्ति देख कर ब्रमा आये बोले आज से तुम रिशी हो विश्वा मित्र को संतोश नहीं हुआ चिंतन में लगे रहे कुछ काल पश्चात देवताओं सहित ब्रमा पुनह आये और बोले आज से तुम राजर्शी हो किन्त विश्वा मित्र का समाधान ना हुआ वे अनवरत चिंतन में लगे रहे ब्रमा देवी संपदाओं के साथ पुनह आये और बताया कि आज से तुम महर्शी हुए विश्वा मित्र ने कहा नहीं मुझे जितेंद्रिय ब्रम्हर्शी कही ब्रम्हा ने कहा अभी तुम जितेंद्रिय नहीं हो विश्वा मित्र पुनह तपस्या में लग गए उनके मस्तिश्क से तपस्या की आभा निकलने लगी तब देवताओं ने ब्रम्हा से निवीदन किया ब्रम्हा उसी प्रकार विश्वा मित्र से भूले अब तुम ब्रम्हर्शी हो विश्वा मित्र ने कहा यदि मैं ब्रम्हर्शी हूँ तो वेद हमारा वरण करे वेद विश्वा मित्र के हिरुदे में उतर आया जो तत्व विदित नहीं था विदित हो गया यही वेद है न कि पोथी जहां विश्वा मित्र रहते थे वहां वेद रहता था यही श्री कृष्ण भी कहते हैं कि संसार अविनाशी पीपल का व्रिक्ष है, उपर परमात्मा जिसका मूल और नीचे प्रकृति परियंत शाखाएं हैं, जो इस प्रकृति का अंत करके परमात्मा को विदित कर लेता है, वह वेदवित है। अर्जुन, मैं भी वेदवित हूँ। अतह प्रकृति के प्रसार और अंत के साथ परमात्मा की अनुभूति का नाम वेद है। यह अनुभूति इश्वर प्रदत्त है। इसलिए वेद को अपवरुशेय कहा जाता है। महापुरुश अपवरुशेय होते हैं। उनके माध्यम से परमात्मा ही बोलता है। वे परमात्मा के संदेश प्रसारक अर्थात ट्रांस्मीटर हो जाते हैं। केवल शब्द ग्यान के आधार पर उनकी वाणी में नहित यतारत को परखा नहीं जा सकता। उन्हें वही जान पाता है। जिसने क्रियात्मक पत से चल कर इस अपवरुशेय स्थिति को पाया हो। जिसका पुरुश अर्थात अहं परमात्मा में विलीन हो चुका हो। वस्तुता वेद अपवरुशेय है। किन्तु बोलने वाले सौ डेड़ सौ महापुरुश ही थे। उन्हीं की वाणी का संकलन वेद कहलाता है। किन्तु जब शास्त्र लिखने में आ जाता है तो सामाजिक व्यवस्था के नियम भी उसके साथ लिख दिये जाते है। महापुरुश के नाम पर जनता उनका भी पालन करने लगती है। यद्यपी धर्म से उनका दूर का भी संबंध नहीं रहता। आधुने की युग में मंत्रियों के आगे पीछे घूम कर साधारन नेता भी अधिकारियों से अपना काम करा लेते हैं। जबके मंत्री ऐसे नेताओं को जानते भी नहीं। इसी प्रकार सामाजिक व्यवस्थाकार महापुरुश की ओट में जीने खाने की व्यवस्था भी ग्रंथों में लिपिबद कर देते हैं। उनका सामाजिक उपयोग तत्सामयक ही होता है। वेदों के संबंध में भी यही है। वेद के दो भाग हैं। कर्मकांड और ज्ञानकांड। कर्मकांड समाज शास्त्र है। जैसे वास्त शास्त्र आयुरवेद, धनुरवेद, गंधर्ववेद, इत्यादी। ज्ञानकांड उपनिशद है। उनका भी मूल योगेश्वर श्री कृष्ण की प्रथमवानी गीता है। सारान्शत गीता अपवरुशे परमात्मा से समुद भूत उपनिशद सुधा का सार सर्वस्व है। इसी प्रकार प्रत्येक महापुरुश जो परम तत्व को प्राप्त कर लेता है। स्वयम में धर्म ग्रंत है। उसकी वाणी का संकलन विश्व में कहीं भी हो। शास्त्र कहलाता है। किन्तु कतिपए धर्माव लंबियों का ये कथन है कि जितना कुरान में लिखा है उतना ही सच है। अब कुरान नहीं उतरेगा। इसा मसीह पर विश्वास किये बिना स्वर्ग नहीं मिल सकता। वह इश्वर का इकलोता बेटा था। अब ऐसा महापुरुष नहीं हो सकता। उनकी रूडिवा दिता है। यदि उसी तत्व को साक्षात कर लिया जाए तो वही बात फिर होगी। गीता सार्व भहुम है। धर्म के नाम पर प्रचलित विश्व के समस्त धर्म गरंथों में गीता का स्थान अद्वती है। यह स्वयम में धर्म-शास्त्र ही नहीं बल्के अन्य धर्म-गरंथों में नहित सत्य का मान दंड भी है। गीता वहकसोटी है, जिस पर प्रत्येक धर्म ग्रंथ में अनुस्यूत सत्य अनावृत्त हो उटता है, परस पर विरोधी कथनों का समाधान निकलाता है, प्रत्येक धर्म ग्रंथ में संसार में जीने खाने की कला और कर्म कांडों का बाहुल्य है, जीवन को आकर्शक बनाने के लिए उन्हें करने तथा न करने के रोचक भयानक वर्णनों से धर्म ग्रंथ भरे पड़े हैं, कर्म कांडों की इसी परंपरा को जनता धर्म समझने लगती है, जीवन निर्वाह की कला के लिए निर्मित पूजा पद्ध्वतियों में देश, काल और परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन स्वाभाविक है, धर्म के नाम पर समाज में कलह का यही एक मात्र कारण है, जिसका एक भी श्लोक भावतिक जीवन यापन के लिए नहीं है, इसका प्रत्येक श्लोक आपसे आंतरिक युद्ध आराधना की मांग करता है, तथा कथित धर्म ग्रंथों की भाति यह आपको स्वर्ग या नर्क के द्वंद्व में फसा कर नहीं छोड़ता, बलके उस अम रत्व की उपलब्धी कराता है, जिसके पीछे जन्म मृत्यों का बंधन नहीं रह जाता, प्रत्येक महापुरुष की अपनी शैली और कुछ अपने विशिष्ट शब्द होते हैं, योगेश्वर श्री कृष्ण ने भी गीता में कर्म, यग्य, वर्ण, वर्ण संकर, यु बार बार बल दिया है, इन शब्दों का अपना आशय है, और पुनरा वृत्ति में भी इनका अपना सौंदर्य है, हिंदी रूपांतरण में इन शब्दों को उसी आशय में लिया गया है, तथा आवश्यक स्थलों की व्याख्या भी की गई है, गीता के आकर्षन निम प्रश्ण है जिनका आशय आधुनिक समाज खो चुका है वे इस प्रकार है जिने यथार्थ गीता में आप पाएंगे श्री कृष्ण एक योगेश्वर्थ है सत्य आत्मा ही सत्य है सनातन आत्मा सनातन है परमात्मा सनातन है सनातन धर्म परमात्मा से मिलाने वाली क्रिया है युद्ध दैवी एवं आसुरी संपदाओं का संगर्ष युद्ध है ये अंता करण की दो प्रवृत्तियां है इन दोनों का मिटना परडाम है युद्ध स्थान यह मानव शरीर और मन सहित इंद्रियों का समूह युद्ध स्थल है ज्ञान परमात्मा की प्रत्यक्ष जानकारी ज्ञान है योग संसार के संयोग वियोग से रहित अव्यक्त ब्रह्म के मिलन का नाम योग है ज्ञान योग आराधना ही कर्म है अपने पर निर्भर होकर कर्म में प्रिवित्त होना ज्ञान योग है निश्काम कर्म योग इश्ट पर निर्भर होकर समर्पन के साथ कर्म में प्रवृत्त होना निश्काम कर्म योग है श्री कृष्ण ने किस सत्य को बताया श्री कृष्ण ने उसी सत्य को बताया जिसको तक्व दर्शियों ने पहले देख लिया था और आगे भी देखेंगे यग्य, साधना की विधिविशेश का नाम यग्य है कर्म, यग्य को कार्य रूप देना ही कर्म है वर्ण, आराधना की एक ही विधि, जिसका नाम कर्म है जिसको चार श्रेणियों में बाटा है, वही चार वर्ण है ये एक ही साधक का उंचा नीचा इस्तर है न कि जाती वर्ण संकर परमात्म पत से चुत होना साधन में ब्रहम उत्पन हो जाना वर्ण संकर है मनुष्य की श्रेणी अंतख करण के स्वभाव के अनुसार मनुष्य दो प्रकार का होता है एक देवताओं जैसा दूसरा असुरों जैसा यही मनुष्य की दो जातियां है जो स्वभाव द्वारा निर्धारित है और यह स्वभाव घटता बढ़ता रहता है देवता हृदय देश में परम देव परमात्मा का देवत्व अर्जित कराने वाले गुणों का समूह है वाहे देवताओं की पूजा कामनाओं से जिनकी बुद्धि आक्रांत है ऐसे अविवेकी और मुण बुद्धि की देन है वे मेरे ही पुजारी हैं किन्तु अविधी पूर्वक है अवतार व्यक्ति के हृदय में होता है बाहर नहीं विराट दर्शन योगी के हृदय में ईश्वर के द्वारा दी गई अनुभूती है भगवान साधक में दृष्ट बनकर खड़े हूं तभी दिखाई पड़ते हैं पूजनीय देव इश्ट एक मात्र परातपर ब्रह्म ही पूजनीय देव है उसे खोजने का इस्थान हुर्दय देश है उसकी प्राप्ति का स्फरोत उसी अव्यक्त स्वरूप में स्थित प्राप्ति वाले महापुरुष के द्वारा है अब इन में से योगेश्वर श्री कृष्ण का स्वरूप समझने के लिए अध्याय तीन तक आपको पढ़ना होगा और अध्याय तेरह तक आप स्पष्ठ समझने लगेंगे के श्री कृष्ण योगी थे अध्याय दो से ही सत्य निखर जाएगा सनातन और सत्य एक दूसरे के पूरक है ये अध्याय दो से ही स्पष्ठ होगा वैसे पूर्ति परियंत चलेगा युद्ध अध्याय चार तक स्पष्ठ होने लगेगा ग्यारह तक संशय निर्मूल हो जाएगा वैसे अध्याय सोलह तक देखना चाहिए युद्ध स्थल के लिए अध्याय तेरह बार बार देखें ग्यान अध्याय चार से स्पष्ठ होगा तथा अध्याए 13 में भली प्रकार समझ में आएगा कि प्रत्यक्ष दर्शन का नाम ग्यान है योग अध्याए 6 तक आप समझ सकेंगे वैसे पूर्थी पर्यंत योग के विभिन अंशों की परिभाषा है ग्यान योग अध्याए 3 से 6 तक सपश्ट हो जाएगा आगे देखने की कोई विशेश आवशक्ता नहीं है निश्टाम कर्म योग अध्याए दो से आरंभ होकर पूर्ती परियंत है यग्य आप अध्याए तीन से चार तक पढ़ें स्पष्ट हो जाएगा कर्म का नाम अध्याए दो बटा 49 में प्रथम बार लिया गया है इसी श्लोक से अध्याए चार तक पढ़़ ले तो स्पष्ट हो जाएगा कि कर्म का अर्थ आराधना भाजन क्यूं है अध्याए सोले और सत्रह ये विचार स्थिर कर देता है कि यही सत्य है वर्ण संकर अध्याय तीन में और अवतार अध्याय चार में स्पष्ट हो जाएगा वर्ण विवस्था के लिए अध्याय अठारे देखना होगा वैसे संकेत अध्याय तीन और चार में भी है मनुष्य की देवा सुर्जातियों के लिए अध्याए 16 द्रश्टव्य है विराट दर्शन अध्याए 10 से 11 तक स्पष्ट हो गया है अध्याए 7, 9 और 15 में भी इस पर प्रकाश डाला गया है अध्याए 7, 9 और 17 में बाय देवताओं की अस्तिप्व हीनता स्पष्ट हो जाती है परमात्मा के पूजन की स्थली हृदय देश ही है जिसमें ध्यान, श्वास प्रश्वास के चिंतन, इत्यादी की क्रियाएं जो एकांत में बैठ कर की जाती है अध्याए 3, 4, 6 और 18 में स्पष्ट है बहुत सोचने विचारने से क्या प्रयोजन है यदि अध्याए 6 तक ही अध्यायन कर ले तो भी यथार्त गीता का मूल आशे आपकी समझ में आ जाएगा गीता, जीविका, संग्राम का साधन नहीं अपितु, जीवन संग्राम में शाश्वत विजय का कुरियात्मत प्रशिक्षन है इसलिए युद्ध करंत है जो वास्तव एक विजय दिलाता है किन्तु गीतो तो युद्ध तलवार, धनुष, वान, गदा और फरसे से लड़ा जाने वाला सांसारिक युद्ध नहीं है और ना इन युद्धों में शाश्वत विजय निहित है ये सदसत प्रवृतियों का संगर्श है जिनके रूप कात्मक वरणन की परंपरा रही है वेद में इंद्र और वित्र विद्या और अविद्या पुराणों में देवासुर संग्राम महा काव्यों में राम और रावन कौरव एवं पांडवों के संगर्श को ही गीता में धर्मक्षेत्र और कुरक्षेत्र दैवी संपद एवं आसुरी संपद सजातिय एवं विजातिय सद्गुण एवं दुर्गुणों का संगर्ष कहा गया है यह संगर्ष जहां होता है वह इस्थान कहां है गीता का धर्मक्षेत्र और कुरक्षेत्र भारत का कोई भूखंड नहीं बल्के स्वयम गीताकार के शब्दों में इदम शरीरं कौंते खेत्र मित्य भी धीयते कौंते यह शरीर ही एक खेत्र है जिसमें बोया हुआ भाला और बुरा बीज संसकार रूप से सदैव उगता है दस इंद्रिया, मन, बुद्ध, चित, अहंकार, पाँचों विकार और तीनों गुणों का विकार इस खेत्र का विस्तार है प्रकृति से उत्पन इन तीनों गुणों से विवश होकर मनुष्य को कर्म करना पड़ता है वे खण मात्र भी कर्म किये बिना नहीं रह सकता पुनरपि जननम, पुनरपि मरणम, पुनरपि जननी जठरे शयनम जन्म जन्मांतरों से करते ही तो बीत रहा है यही कुरुक खेत्र है सद्गुरू के माध्यम से साधना के सही दौर में पढ़कर साधक जब परमधर्म परमात्मा की और अग्रसर होता है तब यह क्षेत्र धर्मख्षेत्र बन जाता है यह शरीर ही क्षेत्र है इसी शरीर के अंतराल में अंतह करण की दो प्रवर्थियां पुरातन है दैवी संपद और आसुरी संपद दैवी संपद में हैं पुन्य रूपी पांडु और कर्तव्य रूपी कुंती पुन्य जागरित होने से पहले मनुष्य जो कुछ भी कर्तव्य समझ कर करता है अपनी समझ से वह कर्तव्य ही करता है किन्तु उससे कर्तव्य होता नहीं क्योंकि पुन्य के बिना कर्तव्य को समझा ही नहीं जा सकता। कुंती ने पांडु से संबंध होने से पूर्व जो कुछ भी अर्जित किया वह था कर्ण। आजीवन कुंती के पुत्रों से लड़ता रह गया। पांडवों का दुर्धर्ष शत्र यदि कोई था तो वह था कर्ण। विजाती ये कर्म ही कर्ण है जो बंधनकारी है जिससे परंपरागत रूडियों का चित्रा होता है। पूजा पधतियां पिंड नहीं छोड़ती। पुन्य जाग्रित होने पर धर्म रूपी युधिष्ठिर, अनुराग रूपी अर्जुन, भाव रूपी बहीम, नियम रूपी नकुल, सत्संग रूपी सहदेव, सात्वित्ता रूपी सात्यकि, काया में सामर्थ्य रूपी काशिराज, कर्तव्य के द्वारा भव पर व अनसिक प्रवृत्तियों का उतकर्ष होता है, जिनकी गणना साथ अक्षोंहणी है, अक्ष, दृष्टि को कहते हैं, सत्यमई दृष्टि कोण से जिसका गठन है, वह है दैवी संपन, परमधर्म, परमात्मा तक की दूरी तै कराने वाली, ये सात सीड़ियां, सात भूमिक आये हैं, नकि कोई गणना विशेश, वस्तुतह ये प्रवृत्तियां अनंत है, दूसरी ओर है कुरुक्षित्र, जिसमें दस इंद्रियां और एक मन ग्यारे अक्षोंहणी सेना है, मन सहित इंद्रिय मई दृष्टि कोण से जिसका गठन है, वह है आसुरी संपन, जिसमें हैं अज्ञान रूपी धृतराष्ट्र, जो सत्य को जानते हुए भी अंधा बना रहता है, उसकी सहचारणी है गांधारी, इंद्रिय आधार वाली प्रवृत्ति, इनके साथ हैं मोह रूपी दुर्योधन, दुर्बुध्धी रूपी दुष्षासन, विजातिय कर्म रू दुष्म, द्वईत के आचरण रूपी द्रोणाचार्य, आसक्ति रूपी अश्वत्थामा, विकल्प रूपी विकर्ण, अधूरी साधना में कृपा के आचरण रूपी कृपाचार्य, और इन सब के बीच जीव रूपी विदुर्य है, जो रहता है अज्ञान में, किन् द्रिष्ट सदैव पांडवों पर है, पुन्य से प्रवाहित प्रवृत्ति पर है, क्योंकि आत्मा परमात्मा का शुद्ध अंश है, इस प्रकार आसुरी संपत भी अनंत है, छेत्र एक ही है, यह शरीर इसमें लड़ने वाली प्रवृत्तियां दो है, एक प्रकृति में विश्वास दिलाती है, नीच अधम योनियों का कारण बनती है, तो दूसरी परमपुरुष्ष्परमात्मा में विश्वास और प्रवेश दिलाती है, तत्वदर्शी महापुरुष्ष्पे सनरक्षण में, क्रमशय साधन करने पर दैवी संपत का उतकर्ष और आसुरी सं निरोध और निरुध मन का भी विलय हो जाता है तो दैवी संपत की आवशक्ता समाप्त हो जाती है। अर्जुन ने देखा कि कौरवपक्ष के अनंतर पांडवपक्ष के योध्धा भी योगेश्वर में समाहित हो रहे है। पूर्ति के साथ दैवी संपद भी विलीन हो जाती है अंतिम शाश्वत परिणाम निकल आता है इसके पश्चात महापुरुष यदि कुछ करता है तो केवल अनुयाईयों के मार्ग दरशन के लिए ही करता है लोक संग्रह की इसी भावना से महापुरुषों में सोक्ष मनो भावों का वर्णन उन्हें ठोस स्थूल रूप दे कर किया है गीता चंदो बद्ध है व्याकरण सम्मत है किन्तु इसके पात्र प्रतिकात्मक है अमूर्थ योग्यताओं के मूर्थ रूप मात्र है गीता के आरंब में 30-40 पात्रों का नाम लिया गया है जिनमें आधे सजातिये हैं आधे विजातिये कुछ पांडव पक्ष के हैं कुछ कौरव पक्ष के विश्व रूप दर्शन के समय इनमें से 4-6 नाम पुनह आये हैं अन्यता संपूर्ण गीता में इन नामों की चर्चा तक नहीं है एक मात्र अर्जुन ही ऐसा पात्र है जो आरंब से अंत तक योगेश्वर के समक्ष है वह अर्जुन भी केवल योग्यता का प्रतीक है ना की व्यक्ति विशेश गीता के आरंब में अर्जुन सनातन कुल धर्म के लिए विकल है किन्तु योगेश्वर श्री कृष्ण ने इसे अज्ञान बताया और निर्देश दिया कि आत्मा ही सनातन है शरीर नाश्वान है इसलिए युद्ध कर इस आदेश से यह स्पष्ट नहीं होता कि अर्जुन कौर्वो को ही मारे पांडव पक्ष के भी शरीरधारी ही तो थे दोनों और संबंधी ही तो थे संसकारों पर आधारित शरीर क्या तलवार से काटने पर समाप्त हो सकेगा जब शरीर नाश्वान है जिसका अस्तित्व है ही नहीं तो अर्जुन कौन था श्रीकृष्ण किसकी रक्षा में खड़े थे क्या किसी शरीरधारी की रक्षा में खड़े थे श्रीकृष्ण ने कहा जो शरीर के लिए परिश्रम करता है वह पापाई मुण बुद्धी पुरुष व्यर्थे ही जीता है यदि श्री कृष्ण किशी शरीर धारी की रक्षा में खड़े हैं तब तो वे भी मूण बुद्धी हैं व्यर्थ ही जीने वाले हैं वस्तुता अनुराग ही अर्जुन है अनुरागी के लिए महापुरुष सदैव खड़े हैं अर्जुन शिष्ष था और श्री कृष्ण एक सद्गुरु थे विनियावनत होकर उसने कहा धर्म के मार्ग में मोहिचित मैं आपसे पूछता हूँ जो श्रेय अर्थात परम का ल्याणकारी हो वे उपदेश मेरे प्रतिका ही है अर्जुन श्रेय चाहता था प्रेय अर्थात भहुतिक पदार्थ नहीं केवल कहिए ही नहीं साधिये संभालिये मैं आपका शेश्य हूँ आपकी शर्ण में हूँ इसी प्रकार गीता में स्थान स्थान पर स्पष्ट है कि अर्जुन आर्थ अधिकारी है और योगेश्वर श्री कृष्ण एक सद्गुरू है वे सद्गुरू अनुरागी के साथ सदैव रहते हैं उनका मार्ग दर्शन करते हैं जब भावुक्ता वश कोई व्यक्ति पूज्य महराज जी के पास रहने का आग्रह करने लगता है तब वे कहा करते थे जाओ शरीर से कहीं रहो मन से मेरे पास आते रहो प्रातह सायं, राम, शिव, ओम किसी एक दो ढ़ाई अक्षर के नाम का जाप करो और मेरे स्वरूप का हरदय में ध्यान धरो एक मिनट भी स्वरूप पकड़ लोगे तो जिसका नाम भजन है, वो मैं तुम्हें दूँगा इस से अधिक पकड़ने लगोगे तो हरदय से रथी बनकर सदैव तुम्हारे साथ रहोंगा जब सुरत पकड़ में आ जाती है तो इसके बाद महापुरुश इतना ही पास में रहते हैं जितना हाथ, पाओ, नाक, कान इत्यादी आपके पास हैं आप हजारों किलोमीटर दूर क्यों नहों वे सदैव समीब हैं मन में विचारों के उठने से भी पहले वे मार्ग दर्शन करने लग जाते हैं अनुरागी के हरुदे में वे महापुरुष सदैव आत्मा से अभेन्न होकर जागरत रहते हैं अर्जुन अनुराग का प्रतीक है गीता के ग्यारवे अध्याय में योगेश्वर श्री कृष्ण का एश्वर्य देखने पर अर्जुन अपनी चुद्र तुटियों के लिए च्छमा याचना करने लगा श्री कृष्ण ने च्छमा किया और याचना के अनुरूप सौम्य स्वरूप में आकर कहा अर्जुन मेरे इस स्वरूप को न पहले किसी ने देखा है और न भविश्य में कोई देख सकेगा तब तो गीता हम लोगों के लिए व्यर्थ है क्योंकि उस दर्शन की योगिताएं अर्जुन तक सीमित रह गई जबकि उसी समय संजय देख रहा था पहले भी उन्होंने कहा बहुत से योगी जन ग्यान रूपी तब से पवित्र होकर मेरे साक्षात स्वरूप को प्राप्त कर चुके हैं अन्ततह वे महापुरुष कहना क्या चाहते हैं वस्तता अनुराग ही अर्जुन है जो आपके हृदय की भावना विशेश है अनुराग विहीन पुरुष ना कभी पूर्वो में देख सका है और ना ही अनुराग विहीन पुरुष भाविश्य में कभी देख सकेगा मिले ही नरगुपति बिन अनुरागा की जोग तब ग्यान बिरागा अतह अर्जुन एक प्रतीक है यदि प्रतीक नहीं है तो गीता का पीछा छोड़ दे गीता आपके लिए नहीं है क्योंकि उस दर्शन की योगिता अर्जुन तक ही सी मित रह गई अध्याय के अंत में योगेश्वर निर्णे देते है अर्जुन अनन्य भक्ति और शद्धा द्वारा मैं इस प्रकार प्रत्यक्ष देखने के लिए अर्थात जैसा तूने देखा तत्व से स्पष्ट जानने के लिए और प्रवेश करने के लिए भी सुलब हूँ अनन्य भक्ति अनुराग का ही दूसरा रूप है और यही अर्जुन का स्वरूप भी है अर्जुन पथिक का प्रतीक है इस प्रकार गीता के पात्र प्रतीकात्मक है यथा इस्थान उनका संकेत है रहे हूँ कोई अइतिहासिक श्री कृष्ण और अर्जुन निष्चे ही हुआ हो कोई विश्व युद्ध किन्तु गीता में बहुत एक युद्ध का चित्रन कदा भी नहीं है उस एतिहासिक युद्ध के मुहाने पर घबराया तो था अर्जुन न की सेना सेना तो लडने को तयार खड़ी थी क्या गीता का उपदेश देकर श्री कृष्ण ने सव्यसाची अर्जुन को सेना की योग्यता का बनाया वस्तुता साधन लिखने में नहीं आता सब कुछ पढ़ लेने के बाद भी चलना शेश ही रहता है यही पिरिर्ण यथार्थ गीता है सद्गुरु कृपाश्राई जगत बंदु स्वामी अणगणानंद जे श्री गुरु पूर्ण माँ 24 जुलाई 1983 एस्वी च्टुरु झालँ माँ 25 जुलाई जे जुलाई जगत लिए जाधनांद पुलाईंगे जुलाई ज... झाल झाल